Hello and good morning everyone, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा प्लेटफॉर्म StudyIQ IAS में। मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। I hope आप सभी अच्छे होंगे। और हम the Hindu newspaper का एनालिसिस करेंगे 15 अप्रैल में जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं, ओ पंद्रह कह रहा हूँ, तेरह अप्रैल में जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं उन सभी को हम क्या करेंगे, डिस्कस करने वाले हैं। Good morning everyone, very very good morning. I hope आप सभी अच्छे होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। एंड कल मेरे पास दो से तीन स्टूडेंट का ये मैसेज आया कि सर अब प्रीलिम्स का एग्ज़ाम नज़दीक आ चुका है और जो चीज़ उन्हें करनी चाहिए थी पहले वो अब नहीं किए, अब क्या करें। तो कल भी मैंने उनको एक बात कही थी कि भाई आप पीछे जाकर तो सॉल्यूशन नहीं कर सकते ना, बट हाँ आज से आप सारी चीज़ें शुरू कर सकते हो। तो वही चीज़ है, nobody can go back and start a new beginning. और मैं आपको एक और चीज़ बताऊं कि ये, ये जो गिल्ट होता है एक एज निकल जाने के बाद में बहुत ज़्यादा रहता है, तो उस गिल्ट में मत जाइए, अभी से ही शुरू कर लीजिए। इस चीज़ को क्यों सोचना कि भाई आगे जाके ऐसा हो जाएगा, आगे जाके वैसा हो जाएगा, ठीक है। आज की हेडलाइंस आज इकोनॉमी से रिलेटेड ज़्यादा है। देखिए ये इन्फ्लेशन से रिलेटेड आर्टिकल है, ये भी इन्फ्लेशन से रिलेटेड आर्टिकल है। इसमें हम मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में पढ़ेंगे, इसमें हम इन्फ्लेशन के बारे में पढ़ेंगे और इसमें हम आईआईपी के बारे में पढ़ेंगे। ये है जो आपका ऑनलाइन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन से रिलेटेड है कि जो कॉरपोरेट वर्ल्ड के अंदर में वहाँ पर जो इश्यूज़ होते हैं वो कोर्ट में जाने की बजाय क्या है, उनको आपस में बैठकर समझौता कर लिया जाए, यानी कि डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कर लिया जाए। तो इसको हम करेंगे। फिर क्या करेंगे, स्किल ओवर चांस, ये गेमिंग से रिलेटेड है। यह क्या है टॉपिक, गेमिंग से रिलेटेड है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप ये चीज़ देखिए, मैं अगर कहूँ कि ये ऑनलाइन जैसे मान के चलिए आजकल कई सारी गेम चल रही हैं, मैं कहूँ उसमें सट्टा चल रहा है, क्या है, सट्टा चल रहा है, और मैं उसके ऊपर मैं बैन लगा दूंगा, तो आप कहेंगे सर सट्टा क्यों चल रहा है, ये तो मेरी स्किल है कि मैं ये प्रेडिक्ट कर पा रहा हूँ कि ये वाली टीम जीतेगी। तो स्किल वर्सेस चांस, ये कॉन्सेप्ट बड़ा तगड़ा निकल कर आया एंड ये प्रीलिम्स का है और बार बार न्यूज़ में है। कोप इंडिया एक्सरसाइज वैसे मैंने कराया है, दोबारा से कोप इंडिया न्यूज़ में है। क्या है, इंडियन एयरफोर्स और यूएस की एयरफोर्स की ये क्या है, एक्सरसाइज है। प्रीलिम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। चलें, तो इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी। अच्छा, आपको आप सभी ने कल योजना सेशन देख लिया होगा अप्रैल महीने का। जो अप्रैल महीने की योजना थी वो किसके ऊपर में थी, स्टार्टअप से रिलेटेड थी, स्टार्टअप इकोसिस्टम से रिलेटेड। तो वो क्या है, एक तरीके से आपका 360 व्यू, आप अगर उसको पढ़ लोगे, वो सेशन को देख लोगे, तो स्टार्टअप के ऊपर में आपको अगर चार से पाँच पॉइंट अगर जो चाहिए वो मिल जाएंगे पूरे के पूरे, ठीक है। पूरी सेशन की पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, Prashant Tiwari टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, यूपीएससी विद प्रशांत। मैंने टेलीग्राम पर एक और चीज़ शुरू करी है, परसों जैसे मैंने शुरू किया था और अब मैं ये हर सोशल मीडिया पे करने वाला हूँ, जैसे ट्विटर पर भी, इंस्टा पर भी एंड टेलीग्राम पर भी। मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, what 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 do you think about skill over chance. ऐसे मैंने क्वेश्चन पूछा था डी जी ट्वेंटी कैसे बना। अब बहुत सारे लोगों ने बस ईयर लिख के छोड़ दिया। भाई ईयर नहीं पूछा मैंने, क्वेश्चन देखिए तो इस स्टेटमेंट पूछी है कि रीजन क्या था, ये भी पूछा है, तो वो भी लिखिए। अब जैसे एक क्वेश्चन आ सकता है जी सेवन, तो पूरा एलेबोरेट तरीके से। अब जैसे टाइगर, अब टाइगर के बारे में यार प्रीलिम्स के लिए फैक्ट रटते रटते नहीं, एटलीस्ट आपको अपने थॉट्स एक्सप्रेस करने की आदत तो होनी चाहिए। आप लिख तो सको चार पांच लाइन। और ये प्रैक्टिस हम इसलिए कर रहे हैं कि आपसे अगर इंटरव्यू में पूछ लिया जाए तो आप इतना बोल के थोड़ी चुप रह जाओगे कि भाई 1973 में शुरू हुआ था बस। नहीं, क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों उसको ऐसी स्पीशीज कहा जाता है जिसको हम कीटोन स्पीशीज भी बोलते हैं। ये ये चीज वर्ड समझ रहे हो कि उस स्पीशीज को अगर हम बचा रहे हैं तो आसपास का एनवायरनमेंट इकोसिस्टम वो भी क्या है, बच रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से चीजों को इलेबोरेट करना है, ठीक है। और ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट क्या किए जाते हैं, इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, ठीक। वो इंटरव्यू में ये वाले क्वेश्चन नहीं, ये सब सोशल मीडिया की सिर्फ बकैती है कि पहले अंडा आया कि पहले छिलका आया, पहले मुर्गी आई कि पहले अंडा आया, अपने शर्ट के बटन बता दो, ये सब ना सिर्फ सोशल मीडिया के हवाबाजी है। ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं आपसे, रिलेटिव आपके जो कनेक्टेड हैं वैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। और दोस्तों 2024 के लिए अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ये बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है। बाईस अप्रैल से आपका ये बैच शुरू हो रहा है, जो सुबह आठ बजे की क्लासेस इसमें रहेंगी और प्रीलिम्स टू इंटरव्यू ये बैच रहने वाला है, जिसके अंदर में आप देख सकते हैं अप्रैल 2023 से लेकर जनवरी 2024 तक प्रीलिम्स एंड मेंस का फाउंडेशन कराया जाएगा। फिर क्योंकि आपका प्रीलिम्स नज़दीक है तो प्रीलिम्स के ऊपर फोकस किया जाएगा। फिर प्रीलिम्स पूरा होने के बाद में आप क्योंकि फिर मेंस के लिए उसके अंदर में चले जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम में चले जाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर वन आप सभी के लिए, पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है, गलत नहीं होना चाहिए। हिंदू न्यूज़पेपर में उस दिन पढ़ाया था, राव साहब को मिला है ना। It is awarded every year by a collaboration among five leading international statistics organization. पहला। दूसरा, it is given to an individual as well as as to group of people who are working in the statistics field. मैंने आज जानबूझ के ये वाली पीडीएफ ना ड्राइव में अभी तक नहीं डाली, अभी सिर्फ न्यूज़पेपर डाला है, क्योंकि आप में से बहुत लोग शाणे बनते, मेरे से क्या चालाकी करोगे, वो क्या करते हैं इसको ओपन कर लेते हैं, इसमें से क्वेश्चन का आंसर बताते रहते हैं। तो मेरे दोस्त सी इसका करेक्ट आंसर नहीं है, बहुत लोग गलत आंसर दे रहे हैं। एवरी ईयर देते हैं क्या?
दो साल में एक बार होता है भाई, उस दिन पढ़ा था हमने, क्या पढ़ा था? तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। इंटरनेशनल प्राइज इन स्टैटिस्टिक्स, इसको क्या बोला जाता है? नोबेल प्राइज भी बोला जाता है, किसके अंदर में? स्टैटिस्टिक्स के अंदर में। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हर दो साल पे दिया जाता है और पांच ऑर्गेनाइजेशन इसमें कोलैबोरेट करती हैं, प्लीज़ याद रखिएगा। और ये नोबेल प्राइज़ की तरह इसको माना जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब मैं आपको समझा रहा हूँ कि इसकी इंपॉर्टेंस समझ के चले जाना। नेक्स्ट है question number two, national party status. There are six political parties at present which got national party status from Election Commission of India. पहली ये भी पढ़ाया हुआ है हिंदू न्यूज़पेपर से। To get this status a political party should win minimum of two percent of total seats in Lok Sabha. बताइए, उस दिन मैंने आपको बहुत सारे क्राइटेरिया बताए थे, स्टेट के भी एंड आपको मैंने नेशनल के भी बताए थे, बहुत सारे बताए थे मैंने क्राइटेरिया। बताइए ए क्यों लगा रहे हो, खाली ए क्यों लगा रहे हो? मतलब आ, ये क्राइटेरिया नहीं था क्या कहीं पे भी? ठीक है, minimum win should win a minimum two percent of total Lok Sabha seats, Lok Sabha के अंदर में, ठीक ठीक। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त? सी इसका करेक्ट आंसर है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं, a party's candidate minimum four state must get six percent of total votes, पहली बात, ठीक है, ठीक है। और दूसरा क्या है, चार सीट जीतने चाहिए, party should win two percent of total seats in Lok Sabha, ये भी प्लीज़ याद रखिएगा। सी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है, सी इसका करेक्ट आंसर है। और छः पार्टी हैं, प्लीज़ उनको नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी पढ़ाया हुआ हिंदू न्यूज़पेपर से रिलेटेड है, ये भी इसी से रिलेटेड है, ठीक है। तो it is a central sector scheme, पहली बात, जो आपके 2023 से 2025-26 तक इम्प्लीमेंट की करी जाएगी, ठीक है। और under this programme vibrant village programme created by gram panchayat. बताइए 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 बताइए, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? क्या है ये? सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जो इम्प्लीमेंट किए जाएंगे 2022 से 2023, मतलब फाइनेंशियल ईयर से लेकर 2025-26 तक। इस प्रोग्राम के तहत में जो क्या नाम है, ग्राम पंचायत के द्वारा जो विलेज क्रिएट किए जाएंगे वहाँ पर काम किया जाएगा। बताइए फटाफट। हाँ, तो बॉर्डर पर ही तो है ये वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, ये बॉर्डर एरिया पे अभी कहाँ गए हैं, अरुणाचल प्रदेश में गए हैं अमित शाह जी कि नहीं गए, वहाँ पर उन्होंने इसका क्या किया है, जिक्र किया है। लेकिन अब आपको एक चीज़ समझने की कोशिश करनी है, ठीक है, यहाँ से मतलब इसका करेक्ट आंसर क्या है, सी इसका करेक्ट आंसर होगा, जहाँ पर मेरे ख्याल में सी इसका करेक्ट आंसर नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, ये कह रहा है सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। पहली बात ये समझने की कोशिश करिए, क्या है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। क्या ये सेंट्रल सेक्टर का मतलब होता है जहाँ पर हंड्रेड परसेंट फंडिंग किसकी तरफ से आएगी, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आएगी। लेकिन यहाँ पर स्टेट एंड सेंटर आपस में क्या कर रहे हैं, कोलैबोरेट कर रहे हैं, तो यानी कि क्या हो जाएगी, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। देखिए दोनों स्कीम के बीच में डिफरेंस समझ लीजिए। एक होता है centrally sponsored scheme. Centrally sponsored scheme का मतलब ये होता है जहां पर पैसा क्या है, फंडिंग जो है सेंटर एंड स्टेट के बीच में क्या है, डिवाइड किया जाएगा, ठीक है। और दूसरा क्या है, एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है जिसमें हंड्रेड परसेंट पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ, तो हंड्रेड परसेंट पैसा नहीं दिया जा रहा है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, ठीक है। और ग्राम पंचायत का इसके अंदर में रोल नहीं है, ठीक है। चलें, तो डी इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, जो कि हमने देखा है, ठीक है। ग्राम पंचायत का इसके अंदर में कोई रोल नहीं है इसके अंदर, क्योंकि जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है वो इसके अंदर में क्या करने वाले हैं, काम करने वाले हैं। हेल्प ली जाएगी ग्राम पंचायत की, लेकिन काम जो है मेन किसका, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का है, ठीक है। चलें, और next question, question number four, Suhelwa wild life sanctuary. अब किसी ने अगर नाम सुना होगा तो अपने आप तुरंत दस सेकंड में आंसर इसका लगा दोगे, दस सेकंड के अंदर में इसका आंसर लगा दोगे। सुहेलवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी किस स्टेट के अंदर में है, इसमें मतलब मेरे ख्याल में दो बिल्कुल तुरंत आंसर लगा देना चाहिए था। सेंट्रल सेक्टर नहीं है मेरे दोस्त, सेंट्रल सेक्टर होती तो फिर तो स्टेटमेंट सही हो जाता ना। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है दोस्त, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। चलिए कहाँ पर है ये, सी इसका करेक्ट आंसर है, उत्तर प्रदेश के अंदर में। कहाँ पर है, सी, ठीक है। Suhelwa wild life sanctuary please याद रखिएगा, कहाँ पर, उत्तर प्रदेश के अंदर में, तराई जो रीजन है वहाँ पर, ठीक है। चलें चलें, तो आई होप चार क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही हुए। और इसकी जो पीडीएफ है आपको कहाँ मिलेगी, यहाँ पर मिल जाएगी, Prashant Tiwari टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, और इंस्टाग्राम पर आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। पहला आर्टिकल इन्फ्लेशन से रिलेटेड, दूसरा आर्टिकल इन्फ्लेशन से रिलेटेड, लास्ट आर्टिकल इकोनॉमी से रिलेटेड, आईएपी से रिलेटेड, ठीक है। चलिए, तो इन्फ्लेशन पहली बार, मतलब फर्स्ट टाइम दिस ईयर अगर देखा जाए तो पहली बार छः के मार्क से नीचे गया है। अब देखिए हम बहुत बार पढ़ते हैं और ये सिर्फ क्विक रिवीजन ही होगी, क्योंकि आर्टिकल जो हैं वही जितने इंपॉर्टेंट है उन्हीं को हम करेंगे, ठीक है। चलें, तो समझिए इस चीज़ को कि इन्फ्लेशन अगर छः परसेंट से कम हुआ है यानी कि कुछ रेंज होगी, ठीक है। मैं रिवीजन करवा रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि आपको नहीं पता, मैं रिवीजन करवा रहा हूँ। आइडियल इन्फ्लेशन कितना कहा जाता है, मैं इन्फ्लेशन का मतलब होता है महंगाई।
ठीक है, अब आइडियली कहा जाता है कि फोर परसेंट इन्फ्लेशन हम अपनी इकोनॉमी के अंदर में होना चाहिए, आइडियल इतना होना चाहिए। लेकिन अगर ये फोर परसेंट से बढ़ते बढ़ते छः परसेंट पहुंच जाए तो क्या है, खतरे की घंटी है, यानी कि टिंग टोंग। और आप सभी को पता है कि छः परसेंट से ज़्यादा लगातार इन्फ्लेशन रेट बढ़ा हुआ था, जिस कारण से क्या है आरबीआई को, अब यहां से, अब ये देखिए आप कहते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पॉइंट है। आपसे पूछा गया था इन्फ्लेशन टारगेटिंग इंडिया में कौन करता है, तो आपको पता होना चाहिए कौन करता है, आरबीआई करता है। ठीक है, आरबीआई क्या करेगा, वो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग बैठेगी। अब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसके अंदर में छह पर्सन होते हैं, तीन पर्सन आरबीआई की तरफ से होते हैं और तीन परसेंट गवर्नमेंट की तरफ से होते हैं। और याद रखिएगा इसमें आरबीआई के गवर्नर भी होते हैं। अब अगर आरबीआई के गवर्नर है तो बाय डिफॉल्ट कौन हो गए, चेयरमैनशिप किसके पास में चली जाएगी, चेयरपर्सन कौन हो जाएंगे, आरबीआई के गवर्नर हो जाएंगे। चले, तो वो क्या करेंगे, कहेंगे भाई साहब अब हमें इस पे काम करना पड़ेगा। भारत के अंदर में जो इन्फ्लेशन टारगेटिंग है वो मैक्सिमम किस पे टारगेट करते हैं, मनी सप्लाई के ऊपर में टारगेट करते हैं। अब मनी सप्लाई के अंदर में टारगेट करते समय पर वो क्या करते हैं कि मनी सप्लाई को कैसे कम कर दिया जाए। इसके लिए वो क्या करते हैं, कई सारे टूल्स अपनाते हैं। टूल का मतलब क्या, जैसे आपको आज कह दिया मैंने आज क्रिकेट खेलने जाओगे, तो क्रिकेट खेलने के लिए आपको बैट भी चाहिए, बॉल भी चाहिए, स्टंप्स भी चाहिए, ये सारे के सारे आपको टूल्स चाहिए। तो वो टूल्स क्या-क्या हैं, इनके पास में टूल्स हैं रेट्स। अब रेट कई प्रकार के होते हैं, एक होता है रेपो रेट, एक होता है रिवर्स रेपो रेट, एक होता है एसएलआर, एक होता है सीआरआर, बहुत सारी चीजें होती हैं। ठीक है, ठीक है। अब एक चीज किसी ने कहा कि भाई फोर परसेंट इन्फ्लेशन क्यों होना चाहिए। देखिए इकोनॉमी का एक कॉन्सेप्ट है, आपको समझाता हूं। इकोनॉमी का कॉन्सेप्ट नॉर्मल कंडीशन में, इन्फ्लेशन को हिंदी में महंगाई, महंगाई तो बोल रहे हैं ना, नॉर्मल कंडीशन में क्यों ये कहा जाता है कि हमारे पास में क्या है, रिसोर्सेज अवेलेबल है। हर किसी के पास में रिसोर्सेज होते हैं जिसको हम बोलते हैं नेचुरल रिसोर्सेज बोला जाता है। अगर इन रिसोर्सेज का हम यूज करना शुरू करें तो लोगों को क्या देंगे हम, एम्प्लॉयमेंट देंगे, जॉब क्रिएशन होगी। यानी कि हम अपने जो रिसोर्सेज हैं उनका यूज करेंगे तो एक प्रोजेक्टेड क्या होती है, ग्रोथ होती है, जिसको हम बोलते हैं पोटेंशियल ग्रोथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पोटेंशियल ग्रोथ बोलते हैं, कि हम उसको अचीव कर सकते हैं। और ग्रोथ का मतलब क्या, रिसोर्सेज का यूज कर रहे हैं, रिसोर्सेज में पैसा भी आता है, एंटरप्रेन्योरशिप भी आती है, सब कुछ आता है। उसको अगर हम यूज कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, इन्वेस्टमेंट हो रहा है। इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो क्या हो रहा है, जॉब क्रिएशन हो रही है। और जॉब क्रिएशन हो रही है यानी कि लोगों के पास में, पीपल के पास में क्या है, पैसा है।
और उस पैसे का इस्तेमाल करके आप क्या कर रहे हैं, मार्केट में जा रहे हैं, क्या करने के लिए, डिमांड क्रिएट कर रहे हैं। यानी कि आप कह रहे हैं भाई साहब मेरे पास अगर पैसा है तो मैं कह रहा हूं मेरे को एक साइकिल चाहिए, मेरे पास थोड़ा सा ज्यादा पैसा है मैंने कहा मेरे को बाइक चाहिए, मेरे पास थोड़ा सा और ज्यादा पैसा है मैंने कहा मेरे को कार चाहिए। यानी कि आप ये देखिए मॉनेटरी जब क्या होगा, आपके पास में चीजें आएंगी, पैसा आएगा, तो उस हिसाब से आप क्या करते हैं, डिमांड क्रिएट करना शुरू करते हैं। अब डिमांड से कई बार क्या होता है, इन्फ्लेशन होता है। मतलब आप ये समझिए अगर ग्रोथ हो रही है उससे क्या होगा, डिमांड क्रिएट होती है, एंड डिमांड क्रिएट होने से, ये आइडियल कंडीशन बता रहा हूं, एंड डिमांड क्रिएट होने से क्या होता है, इन्फ्लेशन होता है। ये रीजन क्या है, मान के चलिए आपके एरिया में सिर्फ और सिर्फ एक ही साइकिल बनाने की दुकान है और सिर्फ और सिर्फ पांच ही साइकिल बनती है। क्या है, पांच ही साइकिल बनती है। अब मान के चलिए आपकी जो डिमांड है वो ज्यादा हो गई आपकी सप्लाई से। क्या हो गई, सप्लाई से ज्यादा हो गई आपकी डिमांड। फॉर एग्जांपल आपने डिमांड कर दी भाई साहब मुझे टेन साइकिल मार्केट के अंदर में अब चाहिए, लेकिन यहां पर सप्लाई साइड में टेन साइकिल का प्रोडक्शन नहीं हुआ, यानी कि एग्रीगेट डिमांड आपकी ज्यादा हो गई आपकी एग्रीगेट सप्लाई से। तो यह कहा जाता है इस समय पर क्या होगा, इन्फ्लेशन क्रिएट होगा। क्या होगा, इन्फ्लेशन क्रिएट होगा। यानी कि अल्टीमेटली कई बार यह कहा जाता है, ये आइडियल कंडीशन है, ये कह रहा हूं आइडियल कंडीशन ये है कि जब डिमांड क्रिएट हो रही है, और डिमांड क्रिएट क्यों नहीं है, बैकग्राउंड को याद रखिएगा, क्या है, ग्रोथ हो रही है, उसके कारण में क्या हो रहा है, इन्फ्लेशन हो रहा है। तो ये कहा जाता है कि जब हमारी ग्रोथ हो रही है, जॉब क्रिएशन हो रहा है, डिमांड क्रिएट हो रही है, तो आइडियली फोर परसेंट इन्फ्लेशन होना चाहिए। अगर इससे कम इन्फ्लेशन हो जाएगी तो इसका मतलब क्या है, हमारी ग्रोथ नहीं हो रही, जॉब क्रिएशन नहीं हो रहा, और ये भी क्या है, ठीक नहीं है, ये भी इकोनॉमी के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि डिमांड तो क्रिएट होनी चाहिए, आप डिमांड को नील थोड़ी कर दोगे। और दूसरा कंडीशन क्या है, मान के चलिए सप्लाई साइड आपकी ठप पड़ जाए। एक और इन्फ्लेशन का रीजन देखते हैं, सप्लाई साइड आपकी ठप पड़ जाए, डिमांड में इंक्रीज नहीं हुई है, डिमांड आपकी पांच साइकिल की ही डिमांड है, लेकिन अब सप्लाई साइड में जो फैक्ट्री थी वो सिर्फ एक ही साइकिल बना पा रही है, तो इसके कारण में क्या हुआ, यानी कि सप्लाई साइड के कारण में इन्फ्लेशन हो रहा है। एक रीजन ये हो गया। दूसरा रीजन, तीसरा रीजन ये भी हम देख सकते हैं, एक्सटर्नल फैक्टर्स भी कई बार फैक्ट क्या करते हैं, इंपैक्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे देश के अंदर में इन्फ्लेशन को देखा जाए तो क्रूड ऑयल वो भी इन्फ्लेशन का एक कारण है। अगर आप देखेंगे, मान के चलिए मैं साइकिल बनाता हूं और साइकिल बनाने के लिए मुझे ब्रेक्स जो चाहिए वो मैं क्या करता हूं, जापान से मंगाता हूं, क्या करता हूं, इंपोर्ट करता हूं। और जापान को जब मैं इंपोर्ट करता हूं तो उसके लिए मुझे क्या है, डॉलर में पेमेंट करनी पड़ती है। अब क्योंकि क्रूड ऑयल के प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं, उसके कारण में क्या हो रहा है, करेंसी मेरी डिप्रिशिएट कर रही है, करेंसी की वैल्यू कम हो रही है, यानी कि मेरे डॉलर के मुकाबले में मेरे को रुपया ज्यादा देना पड़ रहा है।
अब मैं ब्रेक जब मंगा रहा हूं तो मेरे को ब्रेक क्या है, महंगी पड़ रही है, और इसलिए मैं जब साइकिल बनाऊंगा, क्या होती है, साइकिल बनाऊंगा, उसकी भी कॉस्ट क्या है, बढ़ जाएगी। तो यानी कि अल्टीमेटली आप समझ पा रहे हैं कि एक्सटर्नल फैक्टर्स भी किस किस प्रकार के कारण में, ठीक है। चले अब दिक्कत क्या है, जब इन्फ्लेशन आपकी 6% से ज़्यादा हो जाए, यानी कि आइडियल कंडीशन से ज़्यादा हो जाए, तब आरबीआई के ऊपर में एक जिम्मेदारी है, कंधों पे उनके बोझ है कि उसको 6% से नीचे लेकर जाना है, वरना आपको एकमात्र जो काम दे रखा है आप वही नहीं कर पा रहे हो तो किस लिए बैठे हो। फिर आरबीआई आ जाता है, कहता है भाई साहब अपने पास में एक सेटिंग है, वो सेटिंग क्या है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, अपन बैठेंगे और कुछ रेट्स को बढ़ा देंगे। कुछ रेट्स को जब अपन बढ़ा देंगे तो उससे क्या होगा, उससे इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, लोग लोन कम लेंगे, पैसा कम लेंगे, क्योंकि भैया आप खुद देखिए ना, अगर आप घर लेने जा रहे हो तो आप मार्केट में ही पूछते हो कि नहीं पूछते, भाई साहब क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है, भाई साहब मुझे कुछ कमी मिलेगी, कुछ कटौती करके मिलेगा नहीं मिलेगा। और अल्टीमेटली क्या होगा, मार्केट में मनी सप्लाई कम हो जाएगी, जिससे डिमांड कम हो जाएगी और इन्फ्लेशन को हम क्या करेंगे, कंट्रोल कर लेंगे। क्लियर है? किसी को भी कोई डाउट इससे रिलेटेड? बहुत सिंपल और सरल भाषा में मैंने आपको समझाया है, बहुत ही सिंपल सरल भाषा में। अभी मैं इन्फ्लेशन के तरीके भी पढ़ाऊंगा नेक्स्ट आर्टिकल में ही है, और एक हेडलाइन इन्फ्लेशन और एक कोर इन्फ्लेशन, वो भी एक कॉन्सेप्ट है, उसको भी हम करेंगे, लेकिन अभी के लिए ठीक है। चलिए ठीक है, क्लियर है यहां तक किसी को भी कोई डाउट? चलिए अब यहां पर मैं आपको समझा रहा था कि हम क्या करेंगे, मैं कई बार मैंने आपको बता रखा है लेकिन मैं आपको फिर समझा रहा हूं। एक होता है रेपो रेट और एक होता है reverse repo rate. Repo rate simple सी बात भाषा में समझिए तो ये क्या है, आरबीआई जिस रेट पर पैसा देता है किसी बैंक को, आरबीआई जिस रेट पर पैसा देता है किसी भी बैंक को, उसको बोलते हैं हम repo rate. For example RBI ने एक परसेंट के हिसाब से पैसा दिया एसबीआई को, तो एसबीआई के पास में आप और मैं जब पैसा लेने जाएंगे तो एसबीआई इस एक परसेंट को भी क्या करेगा, काउंट करके तब हमें इंटरेस्ट रेट देगा, क्योंकि भाई वो भी तो कहीं से पैसा लेकर आ रहा है। अब अगर मान के चले इस रेपो रेट को मैं इंक्रीज कर दूं, जो कि मैं टाइट मॉनेटरी पॉलिसी के समय पर क्या करता हूं, इंक्रीज करता हूं, तो क्या होगा, आरबीआई ने मान के चलिए रेपो रेट क्या किया, इंक्रीज कर दिया टू परसेंट, तो एसबीआई भी क्या करेगा, इंटरेस्ट रेट इंक्रीज कर देगा, जिससे क्या होगा, इंटरेस्ट रेट महंगा होगा। इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होने के कारण में डिमांड, मतलब क्या में आप लोन कम लेंगे, मनी सप्लाई कम होगी, मनी सप्लाई कम होगी तो इससे क्या है, इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगा। ऐसा सरकार आइडियल कंडीशन मान के चलती है। पहले क्लियर है पॉइंट। दूसरा R R R, reverse repo rate, ये उसका उल्टा है।
आरबीआई है, रेट है एंड बैंक है। अब इसका उल्टा चलता है, ये वो वाला रेट है जिसपे जब बैंक पैसा देता है किसको, आरबीआई को, तो आरबीआई जो रेट पर इंटरेस्ट देता है, जो पैसा देता है किसको, बैंक को। अब ये सोचिए, थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए, मान के चलिए मैंने आरआरआर को बढ़ा दिया और आरआर इतना बढ़ गया कि बैंक कहेगा यार मैं मार्केट में पैसा दूं उससे बेहतर यह है कि मैं पैसा अपना आरबीआई के पास में सेफ वहां पर पार्क कर दूं, जिससे क्या होगा, क्योंकि आरबीआई के पास है तो गारंटी है, वरना पर्सन तो क्या पता कहीं विदेश विदेश घूम कर आए ये भाई वह भाग जाए, पैसा वापस ना मिले, ठीक है। तो क्या है, आरबीआई के पास में पैसा मैं जमा कर दूं, वापस अपने आप को मिलता रहेगा। तो यानी कि ये भी बढ़ाने से क्या होगा, मार्केट में पैसा कम जाएगा, इधर चला जाएगा रिवर्स रेपो रेट। दो चीजें पता चल गई, इन्फ्लेशन कंट्रोल कर रहे हैं हम, मार्केट में मनी सप्लाई को हम कम कर रहे हैं, ठीक है। चलें दूसरा और तीसरा एक और ऑप्शन होता है, जैसे बहुत सारे ऑप्शन है लेकिन मैं चार मेन पढ़ाता हूं आपको। एक होता है कैश रिजर्व रेशो और एक होता है एसएलआर। ये दोनों के दोनों क्या है, रिजर्व हैं, रेशो हैं, ठीक है। इनका मतलब क्या है कि भैया इमरजेंसी के लिए आपको कुछ क्या है, पैसा अपने पास में बचाकर रखना पड़ेगा। कुछ पैसा आरबीआई के पास में यानी कि अपने दादाजी के पास जमा कर दीजिए, कुछ पैसा अपने पास रख लीजिए जो इमरजेंसी के समय पर काम आएगा। यहां तक किसी को भी कोई डाउट? ये फैक्ट हैं सारे के सारे, एसएलआर, सीआरआर, मैंने आपको क्या नाम है, reverse repo, repo, inflation targeting, RBI, बहुत शांति से आपको मैंने कराया है, बहुत शांति से कराया है। अब नेक्स्ट आर्टिकल जो है इसी से ही रिलेटेड है। देखिए पूरा आर्टिकल आपको कंप्लीट समझ में आ गया। अब नेक्स्ट आर्टिकल के अंदर में प्लीज कंफ्यूज मत होइएगा, corporate power and Indian inflation, इन चीज़ों में उलझने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट आर्टिकल जो है इसको इस तरीके से समझने की कोशिश करिए, ठीक है, जो मैं आपको समझाता हूँ कि इन्फ्लेशन अब बढ़ रहा है, तो हमने आइडियल कंडीशन में तो कह दिया कि भाई साहब डिमांड के कारण में इन्फ्लेशन क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। लेकिन कई बार इन्फ्लेशन के रीजन भी अलग-अलग होते हैं। अच्छा आप ये बताइए कि आप कहीं जाते आते हो तो, तो आप कह देते हो कि भाई साहब कितना डिस्टेंस मैंने कवर किया, कहीं आप आते वो क्या नाम है स्पीड है, कहीं पर आप मान के चलिए लीटर है, सब चीज़ आप नाप लेते हो। तो ऐसे इन्फ्लेशन को नापने के लिए दो इंडेक्स हमने बना रखे हैं, एक कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स एंड एक होलसेल प्राइस इंडेक्स। समझिएगा, बहुत आसानी से समझा रहा हूँ।
कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स ये है जो आप और मैं मार्केट के अंदर में जाते हैं और कुछ भी परचेस करते हैं, कुछ भी परचेस करते हैं, उसको बोलते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। और होलसेल लेवल पर जो भी रेट है उसको बोलते हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स। ये भी अभी हम पढ़ेंगे डिटेल के अंदर, मैंने डायग्राम बनाकर रख रखा है, चार्ट है, सब कुछ है। अब एक मैंने आपको बताया कि इन्फ्लेशन है, महँगाई के अंदर में तो सारी चीजें हैं, सब कुछ है। फूड के प्राइस भी इंक्रीज हो रहे हैं, फ्यूल के प्राइस भी इंक्रीज हो रहे हैं, आपके क्या नाम है सर्विसेज के प्राइस भी इंक्रीज हो रहे हैं, गुड्स के प्राइस भी इंक्रीज हो रहे हैं। तो ये इन्फ्लेशन जो है, ये जो दो कारण हैं, ये अलग रीजन है। आप ये समझिए कि क्या मैं रेट बढ़ा दूँगा तो उसके कारण में क्या लोग खाना बंद कर देंगे क्या? नहीं। क्या वो फ्यूल यूज करना बंद कर देंगे क्या? नहीं। कोई ऐसा थोड़ी है कि क्या नाम है फूड और फ्यूल लोन पर लेकर कर रहा हूं। हाँ, वो गुड्स परचेज होते हैं, कार खरीदनी है वो करते हैं, हाउस खरीदना है वो करते हैं, सर्विसेज लेनी है, इन्वेस्टमेंट है, उन सब पे इंपैक्ट पड़ता है। तो हमने कहा यार इन्फ्लेशन को और ज्यादा सटीक नापने के लिए क्या किया जाए, तो हमने कहा यार एक इन्फ्लेशन तो पूरा का पूरा इन्फ्लेशन हो गया। अब एक काम करते हैं, इस इन्फ्लेशन में से माइनस कर देते हैं किसको, फूड एंड फ्यूल को माइनस कर देते हैं। जब हम माइनस कर देंगे तो क्या होगा, कोर इन्फ्लेशन आएगा अपने पास में। क्या आएगा, कोर इन्फ्लेशन आएगा अपने पास में। एंड आप इस इन्फ्लेशन को अगर देखें तो ये किससे लिंक्ड है, कॉर्पोरेट वर्ल्ड से लिंक्ड है। समझ में आ रहा है? एक हो गया हेडलाइन इन्फ्लेशन, जहाँ पर आप क्या कर रहे हो, पूरे इन्फ्लेशन को क्या कर रहे हो, काउंट कर रहे हो। मैं बहुत सिंपल तरीके से समझा रहा हूं। मैंने कह दिया भाई साहब सिक्स परसेंट इन्फ्लेशन है, सारे आइटम्स को मैंने इसमें काउंट कर लिया। अब मैंने कहा कि यार इसमें से ना जो सबसे वॉलेटाइल चीज़ है, सबसे ज़्यादा चेंज होने वाली चीज़ है कौन सी, फूड एंड फ्यूल, इन दोनों को माइनस कर दो। तो जो निकल कर आया उसको बोलते हैं कोर इन्फ्लेशन। तो एक्चुअल में जो मॉनेटरी पॉलिसी का इंपैक्ट पड़ता है वो इस कोर इन्फ्लेशन के ऊपर में पड़ता है, जिसके कारण में क्या होता है, यहां पर रेट्स क्या होते हैं, कम होते हैं, और फिर हमें नजर आता है कि भाई इन्फ्लेशन का रेट में कमी आ रही है। ठीक है, ठीक है, यहां तक सभी को समझ में आ गया। तो अब इसके अंदर में आपको नहीं उलझना है, ये बहुत ही मतलब, मतलब आर्टिकल कुछ इलॉजिकल है और ना ही ज़रूरत है इसको पढ़ने की, क्योंकि इसके अंदर में ये कहा जा रहा है कि भैया जो इंडिया के अंदर में जो इन्फ्लेशन है वो कॉरपोरेट ड्रिवन है। क्या है, कॉरपोरेट ड्रिवन है। यहाँ की जो इन्फ्लेशन है वो कोविड के कारण में नहीं है, यहाँ के कॉरपोरेट के कारण में क्या है, इन्फ्लेशन है। तो इन सब चीज़ों में नहीं उलझना, मैं आपको जो इसके एक्चुअल में जो होना चाहिए वो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी समय से ये क्वेश्चन उठ रहा है मार्केट के अंदर में कि जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो डिसीजन ले रही है क्या वो हमारी ग्रोथ के ऊपर में तो असर नहीं करेगी? क्यों? क्योंकि आप ये चीज़ समझने की कोशिश करिए, अगर इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होंगे तो इन्वेस्टमेंट कम होगी ना। इन्वेस्टमेंट क्या होगी? कम होगी ना। अब अगर इन्वेस्टमेंट कम होगी तो जॉब क्रिएशन भी तो क्या होगा? कम होगा ना। क्या होगा? कम होगा ना। तो ये कह रहे हैं, हर कोई बोलता है कि भाई मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी या फिर आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो अल्टीमेटली इन्फ्लेशन को कम नहीं कर रही है, वो हमारे ग्रोथ को किल कर रही है। पहला पॉइंट, क्योंकि हर कोई ये कहता है कि भाई जो इन्फ्लेशन है उसमें क्रूड ऑयल एंड फूड इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, एंड आपकी जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो इनके प्राइस को कम करने में ना के बराबर है, ना के बराबर है। क्यों? क्योंकि फूड आपका डायरेक्टली लिंक्ड है किससे? एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। क्या है? एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। फ्यूल आपका लिंक है किससे? एक्सटर्नल सिचुएशन क्या है भैया? रशिया यूक्रेन वॉर चल रही है। अब रशिया यूक्रेन वॉर आपके कहने से, आपके इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से थोड़ी रुक जाएगी। तो ये मतलब ये काफी समय से ये डिबेट चल रहा है कि क्या हमारी जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो सही जगह टारगेट कर भी रही है या नहीं कर रही है। क्योंकि जो इन्फ्लेशन, यहाँ की जो पॉपुलेशन है उनको जो इन्फ्लेशन पता चलती है सबसे बड़ी, वो दो चीजों में पता चलती है, एक फ्यूल और एक क्या है, फूड। तो फूड की इन्फ्लेशन को कम करने के लिए आपको एग्रीकल्चर सेक्टर में स्ट्रक्चरल चेंजेस पे काम करना पड़ेगा। यानी कि जो करंट इन्फ्लेशन कंट्रोल जो मेजर है, कई मायने में देखा जाए हमें फेल होता हुआ नजर आ रहा है। मतलब ऐसा कहा जाता है, कई सारे लोग बोलते हैं, इवन गवर्नमेंट का भी ये मानना है कि ये जो हमारे यहाँ पर जो इन्फ्लेशन टारगेटिंग हम कर रहे हैं ये अल्टीमेटली पता है क्या करता है, क्योंकि देखिए एग्रीकल्चर बारिश हुई नहीं। अब आप सिंपल सी बात समझिए, कोविड के बाद में इंटरेस्ट रेट कम होने चाहिए थे। क्यों होने चाहिए थे कम? क्योंकि मेरे दोस्त इन्वेस्टमेंट करनी है, जॉब क्रिएशन करना है। लेकिन मान के चलिए मानसून सही नहीं हुआ, बारिश ज़्यादा होगी, सप्लाई कम होगी, सप्लाई कम हुई यानी कि एग्रीकल्चर कमोडिटी के प्राइस क्या हो गए, बढ़ गए। आपने कहा भाई साहब इन्फ्लेशन बढ़ गया, और अभी तक जो कोविड के कारण में इतना जॉब चली गई है, जॉब क्रिएशन अभी हुआ ही नहीं है, इन्वेस्टमेंट अभी हुआ ही नहीं है, होने जा रही थी, तब तक आपने आरबीआई बैठ गया भाई साहब अब तो कंट्रोल करना पड़ेगा, रेट्स को बढ़ा दो। जो पर्सन इन्वेस्ट करने वाले थे वो क्या होंगे, इन्वेस्टमेंट अपनी रोक लेंगे, होल्ड कर लेंगे, कुछ समय बाद देखते हैं, अभी नहीं।
कुछ समय के बाद देखा जाएगा। तो क्या होगा अल्टीमेटली, ये इस वाले प्रॉब्लम के कारण में यहाँ पर मार्केट के ऊपर में क्या कर रहा है, इंपैक्ट कर रहा है। तो इसीलिए कहा जा रहा है इस समय काफ़ी समय से ये चीज़ न्यूज़ में बनी हुई है कि क्यों ना हमें क्या करना चाहिए, जो क्योंकि जो अभी देखें जो कंट्रोल करने की जो स्ट्रेटजी है वो किसके ऊपर में काम करती है कि भाई साहब एग्रीगेट डिमांड को कम करना है अपने को, बस सिर्फ एग्रीगेट डिमांड को कम करना है। लेकिन जो फूड प्रोडक्शन, अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर में, जो फ्यूल के ऊपर में, इन सब चीज़ों के ऊपर में फोकस नहीं किया जाता है। ठीक है, समझ रहे हो आप सभी के सभी। तो इन्फ्लेशन मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, एक होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, एक होता है wholesale price index. Retail level पर जो रेट है उसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बोलते हैं। चलिए वे फॉरवर्ड भी देता हूं इसका, बहुत अच्छा वे फॉरवर्ड लेंगे हम, ठीक है। और बल्क के अंदर में जो होता है तो होलसेल प्राइस इंडेक्स होता है, ठीक है। और एनएसओ इसका डाटा रिलीज करता है, और इसका डाटा कौन रिलीज करता है, office of economic adviser. Please इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा। बेस ईयर 2012 11 12, ये क्या है। अब एक और चीज़, यहाँ से एक और चीज़ कनेक्ट करने की कोशिश करिए। इसके अंदर में देखिए, ये बहुत लॉजिकल कनेक्शन है, ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ बहुत सारे सेशन में। देखिए इसके अंदर में 39% कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में 39% किसका वेटेज दे रखी है आपने, फूड आइटम को दे रखी है। एंड फूड आइटम्स को आपने डब्ल्यूपीआई के अंदर में कितनी दे रखी है, 24% दे रखी है। अब मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं। एग्रीकल्चर, बारिश क्या हुई, नहीं हुई, बारिश नहीं हुई, फूड के प्राइस बढ़ गए। फूड के प्राइस जैसे ही बढ़े, ज्यादा इंपैक्ट किस पे पड़ेगा, ज्यादा इंपैक्ट किस पे पड़ेगा, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे पड़ेगा या फिर डब्ल्यूपीआई पे पड़ेगा? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे पड़ेगा, क्योंकि उसके पास में वेटेज ज्यादा है फूड आइटम की। मैं फिर समझा रहा हूं, फूड आइटम के प्राइस किससे, weather pattern, agriculture, irrigation system, fertiliser, इन सब चीजों के ऊपर में, और वहां से डायरेक्ट इंपैक्ट किस पे पड़ गया, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे पड़ गया। अब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पैमाना है आरबीआई के पास में। आरबीआई जो डिसीजन लेता है कि भैया महंगाई बढ़ रही है, हमें डिसीजन लेना चाहिए, वो किस पे लेता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे लेता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे लेता है। तो वो यही मैं बार बार आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि आप ये देखिए कि फूड आइटम कैसे इन्फ्लेशन पॉलिसी को क्या करता है, इंपैक्ट करता है, कैसे इंपैक्ट करता है। तो इसका डाटा कौन रिलीज करता है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, प्लीज याद रखें एनएसओ इसको रिलीज करता है। सीपीआई कई प्रकार के होते हैं, लेबर जो वाला जो सीपीआई वो भी रिलीज किया जाता है, तो क्या है उसको हम लेबर ब्यूरो उसको रिलीज करता है, ये भी चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। प्लस में सीपीआई के अंदर में सर्विसेज भी इंक्लूड है एंड आपके आ, क्या नाम है गुड्स भी इंक्लूडेड है, लेकिन डब्ल्यूपीआई के अंदर में सर्विसेज इंक्लूडेड नहीं है। क्लियर है? किसी को भी कोई डाउट इससे रिलेटेड? अब किसी ने क्वेश्चन पूछा सर वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए, देखिए इन्फ्लेशन तो कंट्रोल करना है, क्योंकि इन्फ्लेशन अल्टीमेटली नहीं जा सकता, क्योंकि ये इम्पैक्ट किस पे करेगा, मिडिल क्लास पे इम्पैक्ट करता है। लेकिन इन्फ्लेशन टारगेटिंग की अप्रोच हम चेंज कर सकते हैं क्या? क्योंकि यहां से ही समझिएगा, डब्ल्यूपीआई यहां पर देखिए मैंने पढ़ाते पढ़ाते ये चीज लिखा है, पब्लिश्ड बाय, एरो भी मार रखा है मैंने कि WPI office of economic adviser करते हैं मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर में, सारी चीजें मैंने आपको बताया, ठीक है। चलिए तो मैं आपको क्या समझा रहा हूं, क्या हो सकता है कि आप अपनी अप्रोच के अंदर में कुछ चेंज ला सकते हैं, टू वे प्रोसेस अपनाया जा सकता है कि देखिए अभी के समय के लिए आप क्या कर सकते हैं, जो टारगेट अप्रोच है उसको तो करिए, फॉलो करिए, चलिए बिल्कुल सही बात है, कोई बात नहीं, लेकिन साथ में जो स्ट्रक्चरल चेंजेस की ज़रूरत है उन्हें इस समय प्रायोरिटी पर हमें रखना चाहिए, पहली बात। दूसरी चीज़, हम एक और चीज़ कर सकते हैं कि हम सिर्फ और सिर्फ कोर इन्फ्लेशन के टारगेट को ही, उसके नंबर को ही हम क्या करें, टारगेट करें। ये भी एक तरीका हो सकता है कि आपने माइनस कर दिया फूड एंड फ्यूल को, उसके बाद में जो रेट बढ़ा, और अगर तब वो जाके क्या है सिक्स परसेंट को पार करे, तब हमें नजर आता है कि क्या इंडस्ट्रियल और कॉर्पोरेट सेक्टर के इन्फ्लेशन हो रहा है, अब हमें वहां पर क्या है इंटरफेयर करने की जरूरत है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा। वरना आप देखिए ना, क्योंकि लगातार हमारे रेट्स बढ़ रहे हैं, इसी के कारण से इस समय पर देखिए जितने भी अलग अलग इंस्टीट्यूशन है वो जो रेट रेटिंग दे रहे हैं ना इंडिया की कि हम इतनी ग्रोथ करेंगे, वो थोड़ी थोड़ी कम दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि उसमें क्लियर लिखा होता है inflation and Russia Ukraine war, ये दोनों रीजन है कि हमारी ग्रोथ रेट क्या होगी, कम होगी। ठीक है, क्लियर है? चलें, ठीक है। देखिए हर चीज के <laughs> अलग अलग कारण होते हैं। कई लोगों ने पूछा सर डिस्काउंटेड ऑयल, फिर उससे पहले किसी ने एक और पूछा, ये एक और बड़ा तगड़ा क्वेश्चन था, पहले भी किसी ने पूछा था मुझसे कि सर हम ये वाला रेट, मैं आपको बता दूं कि 2014 के बाद से जो ऑयल के प्राइस हैं बहुत रेयरली कम जगह पर ही क्या हुए, इंक्रीज हुए हैं, वरना प्राइस हमेशा से क्या रहे, कम रहे, हमेशा से कम रहे, बहुत रिलेटिवली कम रहे। लेकिन गवर्नमेंट ने उसको कम क्यों नहीं किया, उसके दो पर्सपेक्टिव होते हैं। एक चीज समझने की कोशिश करिए, अभी अगर मैं मुझे कम प्राइस मिल रहा है लेकिन पीछे मैंने महंगे यानी कि हायर रेट पर परचेस किया है, एक रीजन ये है जिसके कारण में मुझे उसकी पेमेंट करनी है, और जो मुझे उसकी पेमेंट करनी है तो उसके लिए मुझे पैसा चाहिए, और वो पैसा कहां से आ रहा है? गवर्नमेंट क्या कर रही है, जो टैक्स ले रहे हैं आपसे ऑयल के ऊपर में, वहां से ले रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए पहले अगर ऑयल सौ रुपए में मिल रहा था। अब मान के चलिए ऑयल के प्राइस कम होने के कारण में वो आपको मिलना चाहिए कितने में, साठ रुपए में, लेकिन गवर्नमेंट कह रही है हम उसे नब्बे रुपए में लेंगे, यानी कि तीस रुपए जो बफर बच रहा है वो हम जो हमारा लोन है, जो कर्जा है, उसको चुकाना है। एक तो ये पर्सपेक्टिव है, समझिए, एक ये पर्सपेक्टिव है। दूसरा पर्सपेक्टिव ये है कि फ्यूचर के अंदर में अनसर्टेनिटी हो सकती है, अनसर्टेनिटी हो सकती है, तो उसके लिए भी अपने को क्या करना है, बफर क्रिएट करना है, ठीक है। प्लस में, प्लस में एक और चीज आपको बताऊं, मतलब गवर्नमेंट के खर्चे भी अलग-अलग होते हैं, बहुत सारे खर्चे हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कोविड के दौरान में आपने देखा गवर्नमेंट को खर्च करना है कि इन सब चीज़ों में करना है, तो गवर्नमेंट पैसा लाएगी कहाँ से, गवर्नमेंट के पास में इनकम होगी कहाँ से, और उस पैसे के लिए उनको कहीं ना कहीं टैक्स लगाना पड़ेगा। तो जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते हैं उन पे जो टैक्स लगता है वो उनके लिए इनकम का बहुत बड़ा क्या है, सोर्स है। क्या है, बहुत बड़ा सोर्स है। अब एक और चीज बताता हूं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट जीएसटी के एम्बिट में नहीं है। जीएसटी के एम्बिट में नहीं है इसलिए रीजन ये है क्योंकि पेट्रोल के ऊपर में स्टेट्स अपना टैक्स लगाते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट अपना टैक्स लगाती है, और ये टाइम टू टाइम उसको क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान के चलिए कोविड जैसी सिचुएशन है, पैसा आन फानन में चाहिए तो सरचार्ज, सरप्लस, टैक्स आप लगा के उसको क्या कर सकते हैं, आगे ले सकते हैं। लेकिन अगर वो जीएसटी के एम्बिट में आ गया तो आप अपने अकॉर्डिंग, यानी कि स्टेट अपने अकॉर्डिंग एंड सेंटर अपने अकॉर्डिंग उसके अंदर में क्या है, चेंजेस नहीं कर सकते। ये भी एक रीजन है कि जीएसटी को इसके जीएसटी के अंदर में इसको नहीं लिखा। नहीं, देखिए ये पर्सपेक्टिव भी गलत है, इस चीज को समझने की कोशिश करिएगा कि हम इक्विटी की बात करते हैं, हम इक्विटी की बात करते हैं। जैसे अभी किसी ने, कुलदीप जी ने लिखा कि इक्विटी की बात करते हैं। अब आप ये चीज़ समझने की कोशिश करिए कि सोसाइटी के अंदर में किसी ने रिसोर्सेज के ऊपर में ट्रेड ऑफ किया होगा, उसके रिसोर्सेज जो उसके हक के रिसोर्सेज हैं, चूंकि क्योंकि आप पढ़े हैं, आपने वो आपके पास वो चीज़ है, ठीक है, तो इसलिए आपने क्या किया है, आपको वो मौका मिला है, आपको वो अपॉर्चुनिटी मिली है। यानी कि रिसोर्सेज तो देखा जाए, अगर भारत की बात की जाए तो जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उस पर सभी का हक है, लेकिन वो रिसोर्सेज क्या सभी यूज कर पा रहे हैं, क्या नहीं कर पा रहे हैं।
क्यों नहीं कर पा रहे? उसके पीछे सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन होती है, एजुकेशन लेवल होता है, सारी चीजें। और ये एजुकेशन सोशल लेवल ये क्या है, हमसे ही आपस में लिंक्ड है। मैं आपको एक नॉर्मल फंडा बता रहा हूं। तो इक्विटी जरूरी है। अब आप, अब मेरे ख्याल में इतना तो हमें विवेक होना चाहिए, हम ये नहीं कह सकते कि एक वृद्ध जो महिला है, जो वृद्ध जो महिला है जिनकी उम्र सत्तर साल हो चुकी है, हम कहें कि भाई साहब उनको पाँच सौ रुपये की पेंशन नहीं देनी चाहिए। क्यों? क्योंकि मेरे टैक्स से जा रहा है। ये नहीं होना चाहिए। इक्विटी की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। दूसरी चीज यहाँ से, क्योंकि आप रिसोर्सेज का भी तो यूज कर रहे हैं, जैसे आपने रोड पे चलते हैं, ये रोड आपने तो नहीं बनाई, लेकिन वो रोड आपके एजुकेशन के अंदर में आपको हेल्प कर रहा है, आपके बिजनेस में आपको हेल्प कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी आपको हेल्प, आप कहेंगे मैं बिल पे करता हूं, भैया बिल तो आपके घर तक आने का सिर्फ आप पे करते हैं ना, उससे पहले जो इंफ्रास्ट्रक्चर बना है आपके घर तक आने का वो तो नहीं पे करते। मतलब आप समझिए मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, दोनों पर्सपेक्टिव हमें देखने चाहिए। एक्सेसिव कोई चीज अगर है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर टैक्स, तो वो गलत है, एक्सेसिव होना। अगर मान के चलिए वो आर्बिट्ररी है तो वो गलत है, अगर वो सिर्फ वोट पॉलिटिक्स के लिए है तो वो गलत है। लेकिन अगर बात करी जाए कि वो इक्विटी की बात की जाए, इंक्लूसिव ग्रोथ की बात की जाए, तो वो गलत नहीं है। तो इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं कि ना ही कुछ ब्लैक होता है ना ही कुछ वाइट होता है, इट्स ऑलवेज अ ग्रे। हर चीज के फायदे हैं, हर चीज के अपने आप में क्या होते हैं, नुकसान होते हैं। समझ में आ रहा है? तो लूटना ये सब चीजें नहीं, हर चीज के अपने अपने फायदे हैं और हर चीज के अपने अपने क्या होते हैं, नुकसान भी होते हैं। चलें ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट है, देखिए ये न्यूज़ में काफ़ी समय से बना ही रहता है, उस दिन हमने भी पढ़ा था इसके बारे में, ठीक है। हाँ बिल्कुल भी नहीं, मतलब देखिए मैं आपको पर्सनल बताऊं, ये एक मेरा पर्सनल सजेशन है कि गवर्नमेंट को डायरेक्टली कभी भी ऐसे क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहिए। एक बहुत अच्छी खूबी सीख लीजिए जीवन के अंदर में, बहुत ही बढ़िया एक फ़ायदा मिलेगा आपको कि आप क्या कर सकते हैं कि यार दाल तो बहुत अच्छी बनी है, लेकिन इसमें हींग का तड़का लग जाता तो और अच्छा हो जाता। ये है पॉजिटिव क्रिटिसिज्म। और एक नेगेटिव क्रिटिसिज्म क्या होता है, क्या बकवास दाल बना दी है, मजा नहीं आया, अगली बार से दाल ही नहीं मिलेगी। तो थोड़ा सा क्या करना है, पॉजिटिव क्रिटिसिज्म करना। पॉजिटिव क्रिटिसिज्म का मतलब क्या कि गवर्नमेंट बहुत अच्छा स्टेप लिया है इन्होंने, ठीक है, लेकिन इसको और अच्छा रिफाइन किया जा सकता है अगर ये चीज़ें हमें करनी है तो, ठीक है। चलें तो प्लीज़, हाँ स्वाति जी देखिए ये अपनी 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 चॉइस है। अगर आपको इस Newspaper Analysis को आप देख रहे हैं, देखिए छूट कुछ भी नहीं रहा है, कंप्लीट हो रहा है पूरा। और ट्रस्ट मी बहुत सारे स्टूडेंट मॉक दे रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट क्या कर रहे हैं, आ, टेस्ट दे रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं, उनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रही है इस सेशन से। कई सारे क्वेश्चन डायरेक्ट उनको मिल रहे हैं इस सेशन से, तो आप इसको कर सकते हैं। कि आप आपके ऊपर में कि आप दोनों नहीं देखना, ये मेरा एक सजेशन है कि दोनों नहीं देखना, मैं अपने व्यूज और इसके लिए आपको नहीं करना, ठीक है। चलें, ठीक है, चलें। तो India must board the online dispute resolution. देखिए अगर किसी दो पार्टी के बीच में क्या है, डिस्प्यूट हो जाए, संडे को रखा है दोस्त, आज से मैं शाम को इंगेज हूँ उसके अंदर में क्या बोलते हैं आपके एसआईपी के सेशंस के अंदर में। जी हाँ, आप स्टेट पीसीएस की किसी भी तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी, Current Affairs तो Current Affairs होता है, ठीक है, सभी में हेल्प मिलेगी। तो ये संडे के दिन दो सेशन रहेंगे, एक जुलाई और अगस्त Current Affairs रहेगा, रिवीजन मॉड्यूल उसके अंदर में करेंगे। तो आप सभी जानते हैं हमारे देश के अंदर में मैक्सिमम जो केसेस हैं वो डिस्प्यूट से रिलेटेड होते हैं। कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट, जितना इन्होंने कहा था उतना नहीं देना, प्लस में किसी क्लॉज को लेकर होना, टैक्स को लेकर, सारी चीज़ों के ऊपर में, जिसके कारण में इम्पैक्ट क्या पड़ता है, बिजनेस के ऊपर में इम्पैक्ट पड़ता है। तो इस आर्टिकल में ये सब के सब ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई साहब हमें क्या करना चाहिए कि डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की तरफ पहले ऑप्शन की तरफ हमें जाना चाहिए, यानी कि कोर्ट में केस जाने की बजाय, क्योंकि कोर्ट में एक तो केस जाने से कोर्ट के अंदर में क्या है, आ, मतलब, आ, मतलब कोर्ट के अंदर में जाने से एक तो कोर्ट का भी टाइम वेस्ट बहुत ज़्यादा होता है, प्लस में बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज अपने वेस्ट होते हैं और बिजनेस आगे की तरफ में नहीं बढ़ पाता। तो इस, आपको क्या करना चाहिए, डिस्प्यूट को आपको क्या करना है, रिजॉल्व करना है पहले तो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के थ्रू। अब उसके अंदर में एक और चीज क्या किया जाए, ऑनलाइन यानी कि टेक्नोलॉजी का अगर यूज करना शुरू कर दिया जाए तो ये क्या हो जाएगा, सोने पे सुहागा हो जाएगा। और वो यही कहने की कोशिश करें, India must board the online dispute resolution. बस ऑनलाइन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की तरफ में हमें आगे बढ़ना चाहिए। तो अगर आप देखेंगे कि आर्बिट्रेशन, जिससे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस क्या है बढ़ेगा, क्विक सॉल्यूशन आएगा, जिससे जुडिशरी का भी क्या होगा, टाइम वेस्ट नहीं होगा, पहली बात। जुडिशरी के भी रिसोर्सेज वेस्ट नहीं होंगे, दूसरी बात। प्लस में जो बिजनेस हैं उनका भी टाइम बचेगा, उनके भी रिसोर्सेज बचेंगे, दूसरी बात। तीसरी चीज़ क्या है, जल्दी से डिसीजन आने से जो कंपनीज हैं वो जो एक्चुअल में उनका काम है उसके ऊपर में काम कर सकते हैं। तो याद रखिएगा ईज ऑफ डूइंग, ये फैक्ट है, ये यहाँ पर अंडरलाइन कर लीजिए। ऐसी दोस्तों एक रिपोर्ट आती है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पे, कौन निकालता है, वर्ल्ड बैंक निकालता है।
वर्ल्ड बैंक निकालता है। और इंडिया की रैंकिंग अगर आप देखेंगे धीरे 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 करके क्या हो रही है, इंप्रूव हो रही है। 142 रैंक थी हमारी कब, 2014 के अंदर में, और 2019 में क्या रैंक है, 163 रैंक है। और 163 जो, मतलब क्या 163, 63 रैंक है, सॉरी 163 नीचे वाले 63 रैंक है। लेकिन इंडिया की जो रैंक है कॉन्ट्रैक्ट को एनफोर्स करने के अंदर में वो 163 मार्जिनली इंप्रूव हुआ है। यानी कि अभी भी हम बिजनेस के अंदर में कॉन्ट्रैक्ट्स को एनफोर्स कराना, उनके डिस्प्यूट को क्या करना, सॉल्व कराना, इसके अंदर में क्या कर सकते हैं, इंप्रूव कर सकते हैं, जिससे हमारी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के अंदर में क्या होगा, इंप्रूवमेंट आएगी। आप यहां से अंदाजा ले लीजिए, एक रिपोर्ट है वो ये कहती है कि चार साल and thirty one percent of the cost लग जाती है claim to enforce a contract in India. आपको सोचिए, टाइम भी देख लीजिए, चार साल एंड पैसा, मैंने ऑलरेडी बताया टाइम एंड मनी रिसोर्स दोनों की दोनों चीजें क्या होती हैं, वेस्ट होती हैं। बल्कि आप ब्राजील के अंदर में देखें तो कितना, सिर्फ दो साल लगते हैं एंड 22% लगता है। मेक्सिको के अंदर में देखें सिर्फ 341 डेज लगते हैं एंड 33 लगता है। वियतनाम में देखें 400 डेज लगते हैं, 29% लगता है। यानी कि हम ड्यूरेशन में भी कमी ला सकते हैं और ड्यूरेशन में जब कमी होगी तो कॉस्ट में भी कमी होगी। तो इसका बहुत ही बेहतरीन क्या सॉल्यूशन है, ऑनलाइन। ऑनलाइन के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, डिस्प्यूट को सॉल्व कर सकते हैं। That's it. बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, और आगे जाके जब आर्बिट्रेशन से रिलेटेड कोई आर्टिकल आएगा तो हम देखेंगे। प्रीलिम्स का फैक्ट याद रखिएगा, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस उसके अंदर में ये, ठीक है, क्विक सॉल्यूशन के लिए, सारी चीज़ों के लिए, ठीक। तो वो सॉल्यूशन क्या दे रहे हैं कि भाई साहब आपको क्या करना है, ऑनलाइन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन को क्या करना है, यूज़ करना है। उसके लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चरल चैलेंजेस हैं उनको क्या करना है, आपको कम करना पड़ेगा, क्योंकि ऑनलाइन यूज़ करना है तो डिजिटल डिवाइड जो है उसको कम करना है, ठीक है। और आपको क्या करना है, जो ग्रीवांस रेड्रेसल मैकेनिज्म है प्रोएक्टिव यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें करनी, ठीक है। चलें, skill over chance, skill over chance ये क्या है, गेमिंग से रिलेटेड है। क्या है, गेमिंग से रिलेटेड है। आप सभी ने तमिलनाडु के गवर्नर वाला टॉपिक पढ़ा ही होगा। उन्होंने क्या किया, एसेंट दे दिया है, जो बिल क्या करता है, प्रोहिबिट करता है ऑनलाइन गैम्बलिंग को और उनको रेगुलेट करता है, ठीक है। अब आप सभी जानते होंगे कि पहले उन्होंने क्या किया था, इस बिल को वापस भेज दिया था, कहा था कि भाई साहब स्टेट के पास में ये पावर ही नहीं है कि वो इस बिल को क्या कर सके, डिस्कस कर सके। अब आप देखिए, इस आर्टिकल को समझने की कोशिश करिए, ये गेमिंग के ऊपर में होना चाहिए था आर्टिकल। आर्टिकल यहां से क्या शुरू हुआ है, यहां से यहां तक कि भाई साहब गवर्नर साहब ने डिसीजन नहीं लिया था, गवर्नर साहब ने डिसीजन कैसे लिया है कि पहले उनके पास में बिल आया, उन्होंने क्या किया, बिल को वापस भेज दिया, ये कहा कि स्टेट के पास में अथॉरिटी नहीं है इसके ऊपर बिल बनाने की।
तो उस समय पर क्या हुआ, हमारे जो सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्टर हैं उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला कि स्टेट लिस्ट, ये टॉपिक आपके प्रीलिम्स फैक्ट है, आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे कि किसके पास में पावर है, तो याद रखिएगा अभी प्रेजेंट सिचुएशन के हिसाब से स्टेट के पास में पावर है, स्टेट के पास में पावर है। एंट्री 34 ये बताता है कि ऑनलाइन गैम्बलिंग ये सब कुछ किसके, स्टेट के ज्यूरिसडिक्शन के अंदर में आता है। प्लीज याद रखिएगा, प्लीज याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है इस समय पर, ठीक है। फिर उसके बाद में गवर्नर साहब ने डिसीजन लिया और उसको एसेंट दे दिया। लेकिन यहां से मेन जो इशू है वो समझने की कोशिश करते हैं। ऑनलाइन गैम्बलिंग, ऑनलाइन गेमिंग को हम दो हिस्सों में रखते हैं, एक गैम्बलिंग और एक क्या है, स्किल। ये आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों के बीच में डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। सिर्फ आप चांस के ऊपर में ही खेल रहे हैं, आप उसके अंदर में कोई नॉलेज, कोई स्किल उसका यूज नहीं कर रहे हैं, वो क्या हो गया, गैम्बलिंग हो गया। और दूसरी तरफ में अगर देखा जाए स्किल, आप अपने नॉलेज का यूज कर रहे हैं, अपने एनालिटिक्स का यूज कर रहे हैं, उसके बाद में अगर आप कुछ कर रहे हैं वो क्या हो गया, स्किल हो गया। लेकिन ये डिफरेंशिएट कैसे किया जाएगा? जैसे ताश खेलने वाला पर्सन जो है वो कहेगा भाई साहब ये मेरे हाथों की सफाई है, ये मेरी नॉलेज है, ठीक है, ये क्या है, ये मेरी नॉलेज है। लेकिन अल्टीमेटली ये समझिए इसके लिए बड़ा कंसर्न क्यों, क्यों लोग बहुत ज्यादा इसके ऊपर में कंसर्न है कि इसको हमें बैन करना चाहिए, क्यों इसके ऊपर में हमें रेगुलेट करना चाहिए, इसके पीछे रीजन समझाता हूं मैं आपको। बहुत सारे डाटा ऐसे हैं कि पहले तो फिर भी आपको क्या है, सट्टा करने के लिए, ऐसे करने के लिए, खेलने के लिए आपको क्या करना पड़ता था, बाहर जाना पड़ता था। अब क्या है, due to internet and mobile आप घर में कर रहे हैं और इसके सोशल इंपैक्ट बहुत ज्यादा पड़ रहे हैं। सबसे पहला इंपैक्ट इसका विमेन के ऊपर में पड़ रहा है। विमेन के जो फाइनेंशियल उनके पास में जो भी रिसोर्सेज हैं वो सारे के सारे क्या हैं, उनसे ले लिए जाते हैं। सबसे बड़ा इशू ये है। प्लस में फाइनेंशियल डिस्ट्रेस तो क्रिएट करता है फैमिली के अंदर में, हेल्थ इश्यूज भी क्रिएट करता है। जब एडिक्शन होता है तो हेल्थ इशू भी होता है, तलब लगती है लोगों को खेलने की, नहीं खेलेंगे तो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। दूसरा डोमेस्टिक वायलेंस, ये भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो ये सारे के सारे चीजें हैं। एंड लास्ट यूथ, पब्लिक में अगर आप खेल रहे हैं तो फिर भी एक बार के लिए आपको कोई टोक देगा, भाई तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। ऑनलाइन में ये नहीं है, यंग जो पॉपुलेशन है वो इसकी तरफ जा रही है। अच्छा एक और बताऊं, आप सबके सब जान के हैरान रह जाएंगे कि आप सभी ने वो टिकटॉक देखा होगा। <clears throat> चाइना के अंदर में उसके अंदर में लिमिटेशन है, इवन ऑनलाइन गेम्स के ऊपर में लिमिटेशन है कि इतने मिनट इतने घंटे ही आप यूथ अगर हैं, यंग पॉपुलेशन अगर आप हैं तो आप क्या कर सकते हैं, इतना ही खेल सकते हैं बस, इससे ज्यादा आप नहीं खेल सकते। और सेम कंपनी इंडिया के अंदर में कोई लिमिटेशन नहीं है। हम देखिए ना, हम मतलब मैं इस चीज के ऊपर में बहुत ज्यादा फोकस्ड हूं और मेरा कंसर्न भी है कि आप देखिए हम क्या फीड कर रहे हैं, क्या फीड कर रहे हैं इस समय पर, ठीक है। इस समय पर आप यहां पर देखने की कोशिश करिए। और एक और चीज, ऑनलाइन गेमिंग के अंदर में रेगुलेशन ना होने के कारण में एक और आजकल बहुत सारी vulgar and sexual obscene games भी आ गई है, वो भी किड्स को क्या कर रहे हैं, बहुत ज्यादा इंपैक्ट करते हैं, ठीक है। एक और चीज समझिए, हम क्या फीड कर रहे हैं। मैं आपको सोशल मीडिया का बता रहा हूं, सोशल मीडिया एक्चुअल में किस लिए था और हम उसका यूज क्या कर रहे हैं, आप यहां पर देखने की कोशिश करिए। देखिए गेमर की हम बात नहीं कर रहे हैं, ये चीज समझने की कोशिश करिए। एक है गेमर अलग कॉन्सेप्ट है, गेम खेलनी चाहिए, सारी चीजें बहुत अच्छी चीज है, लेकिन मैं दूसरा कॉन्सेप्ट आपको समझा, एडिक्शन समझा रहा हूं। एडिक्शन, लोग चार से पांच घंटे सिर्फ और सिर्फ क्या है, सिर्फ और सिर्फ क्या करते हैं, रील्स देखते रहते हैं। नो डाउट रील्स कंटेंट बहुत अच्छा दे रहे हैं आपको, लेकिन उसके कारण में सोसाइटी क्या टेक कर रही है, ये भी चीज़ हमें देखनी पड़ेगी। और ये चीज़ मैं कई सारे देश को, कई सारे लोगों को बताता हूँ, बच्चों को, सा, सा, आप सबको भी मैंने कई बार बताया होगा कि भैया रील्स के बेसिस पर दुनिया नहीं चलती है। आप जो रील्स में रिलेशनशिप देखते हो वो क्या है, उसको powder, makeup, light, camera set करके स्क्रिप्ट लिख के तब तैयार किया जाता है, ठीक है, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। प्लस मैं गेमिंग वाला कॉन्सेप्ट देखिए, अब जैसे उस समय पर तो दोस्त मैंने अपने पर्सनल आसपास में इर्द गिर्द देखा कि गेमिंग को लेकर कितना ज़्यादा एडिक्शन था। अब गेमिंग को लेकर एडिक्शन से ये नहीं होता, आप देखिए परसों ही हमने एक आर्टिकल पढ़ा था कि हाई बीपी वाले पेशेंट्स बढ़ रहे हैं, ओबेसिटी बढ़ रही है, न्यूट्रिशन वैल्यूज़ कम हो रही हैं, ठीक है। आप यहाँ से देखिए क्या ना, फिजिकल एक्टिविटी कम हो रही है, डायबिटीज़ के पेशेंट्स बढ़ रहे हैं, ये सब चीज़ें आपस में लिंक्ड है, सब चीज़ें आपस में लिंक्ड है। प्लस में क्या है, मोनोटोनस वो होने के कारण में आप अपना जो एक्सप्रेशन है इस खुलकर एक्सप्रेस नहीं कर पाते, जो क्या करता है आपके माइंड के ऊपर में, ब्रेन के ऊपर में क्या करता है, इंपैक्ट करता है, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो मतलब किसी चीज़ को, एक और चीज़, इसका सॉल्यूशन ये भी नहीं है कि आप बैन कर दें। बैन कभी भी सॉल्यूशन, रेगुलेट करना हमेशा सॉल्यूशन होता है, रेगुलेट करना हमेशा सॉल्यूशन होता है। तो ये है इशू और कई सारे स्टेट्स इसको लेकर कंसर्न है। ख़ास तौर पे आप तमिलनाडु में देखिए, उससे पहले केरल में देखिए, उससे पहले कर्नाटका ने भी क्या किया था, बैन लगाया था।
ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर है। लेकिन फिर दूसरा कंसर्न भी आता है, अगर आप टोटली बैन कर देते हैं तो ऑनलाइन गेमिंग के अंदर में बहुत सारे ऐसे इनोवेशन आ सकते हैं, नई टेक्नोलॉजीज आ सकती हैं, जो क्या कर सकते हैं, हमारी पूरी की पूरी मार्केट को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। लेकिन हमें ये चीज़ देखना पड़ेगा कि ये टेक्नोलॉजी क्या करे। बैन में इशू ये है, बैन में इशू ये है कि बहुत सारे स्टार्टअप, बहुत सारी टेक्नोलॉजी, बहुत सारा इनोवेशन, उनके ऊपर में इम्पैक्ट पड़ेगा। क्या पड़ेगा? इम्पैक्ट पड़ेगा। हो सकता है जैसे ग्राफिक्स की हम बात करते हैं, मोशंस की हम बात करते हैं, रिक्रिएशन की क्या क्या है एक्टिविटीज़ की हम बात करते हैं, उनके ऊपर में भी क्या पड़ेगा, इम्पैक्ट पड़ेगा। ठीक है, चलिए चलिए ठीक है, तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। अभी जी ये चौथी बार आंसर दे रहा हूँ। जी हाँ, ये स्टेट पीसीएस हो, बिहार पीसीएस हो, हर जगह पर ये क्या करेगा, आपको हेल्प करेगा दोस्त। Current अफेयर तो Current Affairs. अब आपके आपके बिहार पीसीएस में अगर क्वेश्चन आ जाए ऑनलाइन गेमिंग से, तो डिस्कशन जो कर रहे हैं वहाँ पर हेल्प मिलेगा ना दोस्त। ठीक ठीक है, चलें। तो ये सारी की सारी चीज़ें बहुत कुछ है और इसको आप कर सकते हैं। और मेरा पर्सनल सजेशन है, मतलब ये आपकी लाइफ के लिए एक बहुत बड़ी चीज़, आपको एक मंत्र दे के जा रहा हूँ, क्योंकि आने वाले पाँच साल दस साल के अंदर में आप भी शादी वादी करेंगे, सारी चीज़ें करेंगे, और उसके बाद में है ही reels, shorts, videos, movie, cinema, इनसे हटके है लाइफ। ठीक है, बहुत अलग है। चले चले नेक्स्ट है prelims fact. Prelims fact, Tejas, Rafale, Sukhoi क्या करेंगे, यूएस फाइटर जेट्स को आमने सामने करेंगे। ठीक, तो किसमें करेंगे, कोप इंडिया। तो आपको पता होना चाहिए कोप इंडिया एक्सरसाइज, फिर याद रख लीजिएगा, बताया मैंने इंडियन एयरफोर्स प्लस में यूएस एयरफोर्स, उनके बीच में क्या है, ये एक्सरसाइज है। तो क्या है, एयर एक्सरसाइज है, मिलिट क्या ना है, एयरफोर्स की एक्सरसाइज है कोप इंडिया। प्लीज़ नोट कर लीजिएगा, प्रीलिम्स फैक्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है, प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है Cope India. Bilateral joint exercise है Indian air force and United States air force के बीच में। 2004 से फाइटर ट्रेनिंग के प्रोग्राम के तहत में ये चीज़ शुरू हुई थी और लास्ट एडिशन 2019 में हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट है, this is important for your exam. ठीक है, चलिए नेक्स्ट आर्टिकल है आपका पेज नंबर 14 पे, जीएस पेपर थ्री, इकोनॉमी से रिलेटेड आईआईपी। आईआईपी की फुल फॉर्म क्या है, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। नाम से ही आप समझ जाएंगे। देखिए गेमिंग के अगेंस्ट नहीं है, गेमिंग के जो नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस हैं उनका हमें बहुत ज़्यादा कंसर्न रहना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी हेल्थ से डायरेक्टली लिंक्ड है। आप भले ही चाहे जितने प्रोग्रेसिव बन जाइए, चाहे जितने ही ओपन माइंडेड बन जाइए, है इंपैक्ट, इंपैक्ट है मेरे दोस्त, आप मतलब इस चीज़ को कोई नहीं नकार सकता, तो उसके ऊपर में तो करना पड़ेगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है उसके अंदर में क्या है, ग्रोथ हुई है, ग्रोथ हुई है, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर में ग्रोथ हुई है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में भी ग्रोथ हुई है। क्या हुई है? ग्रोथ हुई है, ठीक है। चले, ठीक है, यहाँ पर सारे के सारे इंटरमीडिएट ग्रुप्स गुड्स के अंदर में थोड़ा सा कमी आई है। चले, हाँ, मैंने ये तो कहा कि हम कर सकते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं, टाइम लगा सकते हैं, सारी की सारी चीज़ें, ठीक ठीक है। तो देखिए अब जब मैन्युफैक्चरिंग में ग्रोथ हो रही है तो इसके क्या मतलब निकाल सकते हैं कि भाई साहब डिमांड हो रही होगी, यानी कि हमारी जीडीपी ग्रोथ कर रही है। अगर मैन्युफैक्चरिंग में ग्रोथ हो यानी कि इन्वेस्टमेंट आ रहा है, जॉब क्रिएशन हो रही होगी, हम कहते हैं भाई इकोनॉमी के लिए अच्छा है। इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के अंदर में अगर ग्रोथ हो रही है तो हम कहते हैं भाई साहब इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड कहाँ हो रही होगी, मार्केट में हो रही है, यानी कि ग्रोथ हो रही है, यानी कि अच्छी चीज़ है। यानी कि इस इंडेक्स से, यानी कि आईआईपी से हम अंदाज़ा लगाते हैं कि हमारी इकोनॉमी के अंदर में प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है, ये साथ में ही क्या है, जॉब क्रिएशन कैसी हो रही है, सारी चीज़ें, सारी चीज़ों के ऊपर। तो ये क्या है, आईआईपी फुल फॉर्म याद रखिएगा, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, उसके अंदर में ग्रोथ हो रही है, ठीक है। चले तो है, और इसका डाटा कौन रिलीज करता है, आईआईपी क्या है, डाटा कौन रिलीज करता है, प्लीज़ याद रखिएगा, इसका डाटा एनएसओ रिलीज करता है, वो कंपाइल करता है कि आईआईपी में कितनी ग्रोथ हो रही है, कितनी कमी आ रही है। इसके बेसिस पर हम अंदाज़ा लगाते हैं कि कंट्री के अंदर में ग्रोथ रेट कैसा चल रहा है। हम कुछ सेक्टर्स हमने आइडेंटिफाई कर रखे हैं, प्लीज़ नोट करिएगा, कुछ सेक्टर्स को हमने आइडेंटिफाई किया हुआ है आईआईपी के अंदर में, लेकिन आईआईपी के अंदर में कुछ सेक्टर को हमने कोर सेक्टर भी बोला हुआ है। आठ हैं, उनको भी अभी हम पढ़ेंगे। इसका ईयर क्या है, 2011-12 है, जिसके अंदर में capital good, basic good, mining, manufacturing, electricity, सारे के सारे सेक्टर्स हैं, ठीक है, सारे के सारे सेक्टर्स हैं जिनको हम क्या करें एक साथ कर देते हैं, कहते हैं कि भाई भाई साहब हमारे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। इसके अंदर में आठ जो हैं कोर सेक्टर है, जो क्या है आईआईपी का 40% इन्हीं आठ सेक्टर से आ जाता है। यानी कि आप सोचिए, मैं कह रहा हूं बाकी का 60%, मैं एग्जांपल दे रहा हूं, 60 उससे आ रहा है और 40% कहां से आ रहा है, आठ से आ रहा है। यानी कि ये आठ क्या है, कोर सेक्टर है आईआईपी के, ठीक है। तो यानी कि याद रखिएगा एट कोर सेक्टर्स जो आईआईपी के अंदर में 40% क्या है लेकर आते हैं, आईआईपी के अंदर 40% लेकर आते हैं। प्लीज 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 ये लेकर आइएगा, नहीं नवरत्ना कंपनीज नहीं, सेक्टर्स की बात कर रहे हैं हम, कंपनी की बात नहीं कर रहे हैं। कि रिफाइनरी प्रोडक्ट्स फर्स्ट नंबर पर, इनको वेटेज दी हमने, फिर इलेक्ट्रिसिटी, फिर स्टील, फिर coal, crude oil, natural gas, cement, fertiliser, इनको हमने क्या किया है, वेटेज के अकॉर्डिंग अरेंज किया है। मैंने आपको फिर बोला कि ये आठ मिलाकर कितने हैं, फोर्टी परसेंट है। इस फोर्टी को अगर हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे तो क्या है, सबसे ज्यादा रिफाइनरी प्रोडक्ट को वेटेज है, फिर इसके बाद में इलेक्ट्रिसिटी को, फिर इसके बाद में स्टील को, ऐसे ऐसे कर करके है, ठीक है।
ठीक है, चलें। और ये क्वेश्चन 2015 में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है कि index of eight core industries के हिसाब से अगर देखा जाए, which of the following is given the highest weight, इनके अंदर में से किसको सबसे हाईएस्ट वेटेज दी गई है। फिर, फिर कंफ्यूज हो रहे, रिफाइनरी को तो हाईएस्ट है, बिल्कुल सही बात, लेकिन रिफाइनरी क्या इन ऑप्शन में है? रिफाइनरी क्या इन ऑप्शन में है? वेटेज का मतलब ये होता है वैल्यू, वेट का मतलब है वैल्यू, कि भाई आ, क्या नाम है, टेन परसेंट हमने दे दिया, ट्वेंटी परसेंट इसको हमने दिया है कि अगर इसमें ज़्यादा उछाल आएगा तो आईपी में इसमें ज़्यादा उछाल आएगा। फिर डी आंसर दे रहे हो भैया, बी आंसर है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, देखिए इलेक्ट्रिसिटी, फिर उसके बाद में कोल आता है बाद में, फिर उसके बाद में आएगा फर्टिलाइजर, यहां पर चले जाइए सबसे लास्ट में है, फिर स्टील के प्रोडक्शन में चले जाइए, यहां पर है क्या स्टील, ये रहा देखिए उसके बाद में, तो बी इसका क्या है करेक्ट आंसर, 2015 का क्वेश्चन है। तो प्लीज इस कॉन्सेप्ट को नोट कर लीजिएगा। अभी तो ये है, आपको अरेंज द फॉलोइंग भी कह सकते हैं कि डिक्रीजिंग ऑर्डर इंक्रीजिंग ऑर्डर में करिए, ठीक है, चले, ठीक है, चले। देखिए एक किसी ने क्वेश्चन बड़ी आ, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन पूछा, और पहले भी किसी ने क्वेश्चन पूछा हुआ है ले ऑफ से रिलेटेड, और ऑलरेडी मैंने इस आर्टिकल को कंप्लीट किया भी है आपके साथ में। जो प्रेजेंट जो ले ऑफ है वो मार्केट के श्रिंक होना रीजन नहीं है मेरे दोस्त, इस चीज को समझिए। खरबूजे को देख खरबूजा रंग बदलता है, पहली बात तो ये समझिए। जो मार्केट के अंदर में डिसरप्शन हो रही है वो हो रही है कहां पर, फॉरेन के अंदर में, जो मेजर अभी हो रही है, और वहां पर ले ऑफ हो रहे हैं, सारी चीजें हो रही हैं। लेकिन यहां पर कहते हैं ना बहती गंगा में हाथ धो लेते हैं, यहां के इंडियन स्टार्टअप भी ये चीज कर रहे हैं। पहला तो रीजन आप समझिएगा, मैं मॉरल लेवल पर बात कर रहा हूं, मैं आपके बात कर रहा हूं किसके, आपके माइंडसेट के लेवल पर। एक रीजन ये है ले ऑफ का। दूसरा रीजन ये है कि अनरियलिस्टिक प्लानिंग। उसके पीछे रीजन पता है क्या होता है? बहुत सारे स्टार्टअप को क्या चाहिए होता है, फंड चाहिए होता है, पैसा चाहिए होता है, और फंड के लिए, पैसे के लिए क्या करना होता है उनको, क्या करना होता है, अपनी टीम, प्रोजेक्शन, ये सब चीजें बतानी होती हैं। तो इसलिए आप क्या करते हैं, हायरिंग करते हैं, अनरियलिस्टिक हायरिंग करते हैं। ये भी एक रीजन है। दूसरा, तीसरा अगर रीजन मैं बताऊं, जो टॉप लीडरशिप है वो रीजन है, जिसको आपने हायर किया उन्होंने तो ऐसा नहीं है कि काम कम कर दिया, आपने जो क्या किया, मतलब एक चीज समझिएगा, आपने ये कहा कि भाई साहब आने वाले समय में 100 साइकिल खरीदी जाएंगी, तो इसलिए आपने क्या किया, 50 साइकिल बनाने वालों को हायर कर लिया, यानी कि आपने प्रोजेक्शन अपने हिसाब से हाई लिया। अब इस समय पर मार्केट की डिमांड जो है और रियल डिमांड है, क्योंकि एक चीज समझने की कोशिश करिए, ऐसा नहीं है कि मार्केट के अंदर में डिमांड बहुत कम हो रही है। मार्केट के अंदर में अगर मान के चलिए डिमांड हो रही है सिर्फ और सिर्फ 40 साइकिल की, तो आप कह रहे हैं भाई साहब 50 साइकिल बनाने वाले मुझे क्यों चाहिए, मुझे नहीं चाहिए। यानी कि आपने अपनी डिमांड जो क्रिएट होगी उसका प्रोजेक्शन जो है उसको एक्सपोनेंशियली आगे की तरफ में रख लिया। इसी को मैं बार बोल रहा हूं अनरियलिस्टिक प्लानिंग। एंड दूसरा, उस चीज को मत भूलिए मेरे दोस्त, फंडिंग एक बहुत बड़ा रीजन होता है, फंडिंग एक बहुत बड़ा रीजन होता है। और आजकल एक और बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट चल गया है, एक मतलब अलग तरीका कि क्या है, आपको फंड उठाना है, अपनी तारीफ लगातार मार्केट में करते रहिए, आर्टिकल्स लिखवाते रहिए, लिखते रहिए, आपकी वैल्यू लगातार क्या हो जाएगी, कहेंगे यार ये तो बिल्कुल तगड़े, फिर उसको बेच दीजिए हायर प्राइस पे, है ही नहीं, मतलब मान के चलिए आपके पास 100 रुपये की चीज़ है, आप कह रहे हो भाई साहब मेरे पास एक ऐसी चीज़ है जिसकी कीमत है 1000 रुपये, क्या जबरदस्त चीज़ है भाई साहब, क्या चीज़ है भाई साहब, मजा आ गया, मजा आ गया। लोग भी कह रहे हैं ओ हो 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 लड़के ने कमाल कर दिया, मजा आ गया भाई साहब, लड़की तो ये छा गई। उस चीज़ की कीमत लोग कहने लगे तुम्हारे पास 1000 की चीज़ है, मैं इसके 1 लाख रुपए देने के लिए तैयार हूँ। आपने कहा अच्छा 1 लाख रुपए दे रहे हो, चलो जी मैं बेच देता हूँ। और जैसे उसके पास गया वो कह रहा है अरे ये तो 100 रुपये की है। आजकल ये भी मार्केट में बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो ये सब चीज़ें हैं, बाकी इन सब चीज़ों में और उलझने की ज़रूरत नहीं है। तो I hope आज के सेशन को आप सभी ने एंजॉय किया होगा, थॉरली एंजॉय किया होगा। प्लीज़ देखिए, बातें तो हम करते हैं, एनालिटिकल पर्सपेक्टिव तो करते हैं, लेकिन प्रीलिम्स के रिगार्डिंग ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे पहले आप देखेंगे इन्फ्लेशन, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बहुत important, this is very important for your exam, ठीक है। और मेरे दोस्त एक चीज़ रिक्वेस्ट, एक सजेशन, मतलब सारी चीज़ें हैं, आप अगर StudyIQ पे बुक, टेस्ट, कोर्स, एनसीईआरटी कुछ भी परचेस करते हैं तो आपको पीआरटी लाइव कोड ही यूज़ करना है। क्या करना है? पीआरटी लाइव कोड ही यूज़ करना है, ठीक है। तो मिलते हैं तब तक यार, आओ अभी के सभी इंस्टाग्राम पर जुड़ो, सभी के सभी टेलीग्राम पर जुड़ो। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। Bye bye, take care.